शिखा, युक्ता, शक्ति, भावना और हरिंदर मैडम आदि सब टीचर्स बैठकर लंच ब्रेक में खाना खा रही थी। खूब गपबाजी साथ साथ चल रही थी। शिखा बोली, भावना तुझे भी ना सुबह सुबह यह लिक्विड बिंदी और वो भी इतनी बड़ी महीन डिज़ाइन वाली लगाने का समय कहाँ से मिल जाता है? भावना मुस्कुरा पड़ी और बोली, बस मेरी जान अपने शौक के लिए जैसे कैसे समय निकाल ही लेती हूँ। हाँ यार, वैसे सुबह हड़बड़ी बहुत मचती है। चार बजे उठो, खाना बनाओ, पति, बच्चों का और अपना टिफ़िन पैक करो और फिर भाग भाग कर स्कूल जाओ। ऊपर से जब लेट हो रहे हों तो रिक्शा भी टाइम पर नहीं मिलता। अच्छा शिखा सुन, तू ही कोई परमानेंट रिक्शा वाला ढूंढना। यह रोज़ रोज़ रिक्शा खोजने में भी बहुत समय चला जाता है और सुबह सुबह तो एक एक मिनट भारी लगता है। सच पूछो तो जब लेट हो रहे हों तो सेकंड्स का भी पता चलता है। फिर इतनी मार मार करके घर से निकलो, ऊपर से ये प्रिंसिपल की आते ही चिक चिक सुनो। बस यार, लगता है यूँ ही ज़िंदगी निकल जाएगी। सुन युक्ता, तुझे मेड मिली क्या? कहाँ मैडम, उसने जवाब दिया। युक्ता की नई नई शादी हुई थी। वह भी खूब सज धज कर नए नए कपड़े पहनकर हाथों में चूड़ा सजा कर आती थी। वह थी भी बहुत प्यारी और एक शक्ति थी जिसे जीवन की आपाधापी चैन ही नहीं लेने देती थी। एक हरिंदर मैडम थी, उनकी ज़िंदगी के प्रति सोच इतनी सटीक और सुलझी हुई थी कि उनकी बातें हर किसी को चकित कर देती थीं और हर मुश्किल समय में वह ज़िंदगी का कोई ना कोई फ़लसफ़ा लेकर हाजिर रहती थीं और चुटकी में समस्याओं का हल निकाल देती थीं। बहुत गज़ब का व्यक्तित्व था उनका। घर, रसोई, पति, बच्चों, स्कूल, स्टूडेंट्स, क्लासेस और प्रिंसिपल आदि की ना जाने कितनी ही कहानियों की नित नई खिचड़ी रोज़ स्टाफ रूम में पकती थी। ऐसे ही उस दिन बातों का आदान प्रदान चल रहा था तो इतने में एक अनजान महिला ने स्टाफ रूम में प्रवेश किया। स्कूल बहुत छोटा था तो कोऑर्डिनेटर कौशल ने भी बिना किसी से इंट्रोडक्शन करवाए उसे सीधा ही स्टाफ रूम में भेज दिया था। उसके हाथ में रजिस्टर था, इससे यह तो सबको समझ में आ गया कि वह कोई नई टीचर आई है। सब सवालिया निगाहों से उसे देख रहे थे तो उसने स्वयं ही अपना परिचय दिया। उसका नाम गहना था। रंग बादामी, पतली दुबली, कद करीब पाँच फुट चार इंच, बहुत लंबी पतली सी चोटी और उसने करीने से सूती साड़ी पहनी हुई थी। उसके व्यक्तित्व में अजीब सा खिंचाव था।
भावना ने कुछ पूछा तो उसने तलखी से जवाब दिया। भावना ने भी स्टाफ रूम से उसके निकलते ही उसे तीखी मिर्ची का नाम दे दिया था। उस दिन सभी को वह व्यवहार की तेज़ लगी थी। वह रहने वाली आजमगढ़ यूपी की थी तो स्वभाव में तीखापन तो स्वाभाविक ही था। धीरे धीरे स्टाफ रूम में खाली पीरियड और लंच ब्रेक में भावना का गहना से मिलना जुलना होने लगा। बस इसी तरह से दोनों की मुलाकातें बढ़ने लगीं। भावना शुद्ध जैन खाना खाती थी तो उसे किसी दूसरे का टिफ़िन शेयर करने में हमेशा ही परेशानी रहती थी। वह ना तो किसी से लेकर खाती थी और ना ही किसी को अपने टिफ़िन में से देती थी। वैसे ही फॉर्मेलिटी के लिए ऑफ़र ज़रूर कर देती थी। कभी कभार कोई टीचर कह भी देती थी कि आज जैन खाना है तो भी भावना को वहम रहता था कि प्याज, लहसुन या नॉनवेज का कोई चम्मच, कड़छी, छींटा ना खाने में पड़ा हो। इसलिए वह खाना शेयर करने के मामले में बहुत पक्की थी। अब भावना और गहना में दोस्ती हो गई थी। गहना भी भावना की पसंद का ख्याल रखते हुए कभी कभी जैन खाना लाने लगी थी। खासकर वह अपने ठेठ उत्तर प्रदेश की जब स्पेशल डिश घाटी बनाकर लाती थी तो भावना उस दिन उसका टिफ़िन पूरा ही खींच लेती थी और उसे अपना लंच पकड़ा देती थी। इस तरह से दोनों सखियों की मित्रता और गहरी होती जा रही थी। एक दिन गहना बहुत परेशान सी स्कूल पहुँची तो भावना ने पूछा, क्या बात, आज बहुत परेशान लग रही हो? गहना ने बताया कि पिछली रात उसकी बेटी के साथ एक भयंकर हादसा होते होते रह गया। यह कहकर वह कांपने लगी। भावना ने गहना की हालत देखकर पीटी टीचर को रिक्वेस्ट करके अपनी कक्षा में भेज दिया और गहना से सिलसिलेवार कहानी पूछने लगी। अब गहना बतलाने लगी, मेरी बेटी कोई इंटरव्यू देने दिल्ली गई थी, वापसी पर उसे देर हो गई। उसने छः बजे के आसपास गुरुग्राम आने वाली एक मेट्रो पकड़ी और सात बजे मेट्रो से उतरकर उसने मुझे फ़ोन किया कि मम्मी मैं auto लेकर आधे घंटे तक घर पहुंच जाऊंगी। मैंने उसे मना भी किया। मैंने उसे कहा भी कि तू वहीं रुक, मैं लेने आती हूँ, पर वह नहीं मानी। उसने कहा, मम्मी आप नाहक ही परेशान हो रही हो, मैं auto लेकर घर पहुंच जाऊंगी, अभी तो बहुत ज़्यादा रात भी नहीं हुई है।
तुम तो जानती हो भावना, आजकल के बच्चे ज़्यादा सुनते ही कहाँ हैं। जब स्वयं माँ बाप बनेंगे तब शायद समझ पाएँ। फिर दरवाजे पर टिकटिकी लगाकर मैं भी ड्राइंग रूम में बैठी रही। किसी काम में मन नहीं लग रहा था, बस ध्यान घड़ी की तरफ लगा हुआ था। लग रहा था अभी घंटी बजेगी और मेघा सामने खड़ी होगी। सात से साढ़े सात का समय इतना लंबा लग रहा था कि बस पूछो मत। कुछ और समझ नहीं आया तो घड़ी की सुई को ही गिनने बैठ गई। बहुत इंतज़ार किया पर दरवाजे की घंटी नहीं बजी। फिर सोचा मेघा को फ़ोन लगाऊं, पूछूं कहाँ तक पहुंची, पर यह सोचकर रुक गई कि बिना मतलब गुस्सा करेगी, यूं भी सारा दिन की थकी हारी होगी, तो पाँच दस मिनट और इंतज़ार कर लेती हूँ, शायद कहीं ट्रैफिक में फंस गई होगी। दिल बैठा जा रहा था। हार कर पौने आठ बजे मेघा को कॉल लगाया तो धीरे से कहने लगी, मम्मी पता नहीं यह कौन से रास्ते लेकर जा रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा। मेघा की आवाज़ में परेशानी से तो मेरा दिमाग ही घूम गया। इतने में मेघा बोली, मम्मी अभी फ़ोन रखती हूँ, मेरे एक दोस्त का ज़रूरी फ़ोन आ रहा है। मेघा के साथ के कुछ दोस्तों को मैं अच्छे से जानती हूँ, उनका घर में आना जाना है और सभी अच्छे परिवारों के बच्चे हैं। आजकल बच्चे कोई भी ऐसा ज़रूरी काम करने निकलते हैं तो सबसे पहले अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर अपने दोस्तों से शेयर करते हैं और गाइडेंस मांगते हैं। तो मेघा के मित्रों को भी पता था कि वह कल इंटरव्यू देने दिल्ली गई है। उसके सभी दोस्त दिन में और शाम को भी मेघा से फ़ोन करके जानकारी ले रहे थे। जब मैं मेघा से बात कर रही थी तो उसके दोस्तों को भी उसके घर पहुंचने की फ़िक्र हो रही थी और तभी उसके दोस्त रोहन का फ़ोन आया। उसने पूछा कि कहाँ है। मेघा ने उसको सारी बात टेक्स्ट करके पहले ही बता दी थी कि उसने मेट्रो से उतरकर एक auto लिया था और वह auto अब उसे जिस रास्ते लेकर जा रहा था वह उस रास्ते को पहचान नहीं पा रही थी। फिर कोई थोड़ी सुनसान जगह आ गई थी। उसने कई बार auto वाले को कहा भी कि भैया आप किस रास्ते लेकर जा रहे हो। auto वाला उसको बार बार यही जवाब देता रहा कि मैडम आप चिंता मत करो, मैं आपको घर पहुंचा दूंगा। अब मेघा के दोस्त रोहन ने फ़ोन पर मेघा को कहा कि तुम कुछ नहीं बोलोगी, बस जैसा जैसा मैं बोलूं तुम उसको दोहराते रहना या जितना पूछूं बस उसी बात का जवाब देना।
रोहन ने सबसे पहले auto का नंबर पूछा और मेघा से कहा कि वह auto का नंबर यह है, ज़ोर से बोलो। मेघा ने भी उसकी लाइन दोहरा दी कि auto का नंबर फला फला है। अब रोहन ने कहा, आसपास की किसी बिल्डिंग का नाम लो। तो मेघा ने दोनों तरफ देखा, कुछ बड़ी बड़ी बिल्डिंग नज़र आई। उसने उन बिल्डिंग के नाम रोहन को ऊंची ऊंची आवाज़ में बताने शुरू किए। फिर रोहन ने कहा कि वह वहाँ तक आ रहा है। मेघा ने उसकी बात फिर दोहराई, अच्छा तुम आ रहे हो और तुम्हें लाइव लोकेशन भेजूँ? यह कहकर मेघा ने उसे अपने फ़ोन से तुरंत लाइव लोकेशन भेज दी। मेघा को नज़र आ रहा था कि उसके मोबाइल की बैटरी ख़त्म होने वाली है। उसने अब रोहन को कहा कि उसने लाइव लोकेशन भेज दी है। इतना कहते ही उसका मोबाइल बंद हो गया। auto का ड्राइवर पिछले एक घंटे से मेघा की सारी बातें ध्यान से सुन रहा था। भावना, अब तक नौ बज गए थे और मेरी जान निकली जा रही थी। तभी रोहन का फ़ोन आया कि आंटी आप चिंता मत करो, मेघा जल्दी ही घर आ जाएगी। पर भावना, माँ तो माँ होती है। मुझे पूरा आभास हो रहा था कि आज मेरी बच्ची किसी बड़ी मुसीबत में घिर गई है और मैं उसकी कोई मदद नहीं कर पा रही थी। समझ में नहीं आ रहा था इतने बड़े शहर में रात को उसे कहाँ ढूंढूं। अब तक मेघा की सारी बात सुनकर auto वाले के भी कान खड़े हो गए। उसे मेघा को घुमाते हुए लगभग डेढ़ घंटा हो गया था, जबकि हमारे घर से मेट्रो का रास्ता सिर्फ आधे घंटे का है। जब auto ड्राइवर को यह एहसास हो गया कि उसकी लोकेशन ट्रेस हो रही है तो उसने तुरंत auto को रोककर मेघा को कहा कि आप auto से यहीं उतर जाओ, मेरे auto में कुछ दिक्कत आ गई है, मुझे इसे ठीक करवाने जाना है। मेघा भी बिना कुछ बोले डरी सहमी सी चुपचाप auto से उतर गई। उसने वहीं आमने सामने देखा तो एक पीसीओ नज़र आया। वहाँ जाकर पीसीओ वाले को रिक्वेस्ट करके अपना फ़ोन एक मिनट को चार्जिंग पर लगाया और फिर फ़ोन ऑन करके रोहन को फ़ोन लगाया। तब उसे बताया कि वह कहाँ खड़ी है। रोहन पास में ही था और वह तुरंत कार से मेघा तक पहुँच गया। फिर उसने मेघा को घर तक छोड़ा। जैसे ही मेघा घर में पहुँची, गहना ने उसे दौड़कर गले लगा लिया। मेघा भी माँ के गले लगकर खूब रोई। अब तक रात के साढ़े नौ बज रहे थे।
गहना को कुछ दिन पहले ही आसपास वालों से पता चला था कि auto वालों की ऐसी ही कुछ वारदातें उस एरिया में हो रही थीं, जिसमें कुछ सवारियों के लैपटॉप, मोबाइल, पर्स आदि चोरी करके फिर उन्हें जान से मारकर फेंक दिया गया था। सुनकर गहना को बहुत दुख हुआ था। वह याद करके गहना एक बार कांप गई, लेकिन अब मन ही मन उसने अपनी बेटी मेघा के सुरक्षित घर आने का ईश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद किया। गहना ने रोहन का भी दिल से आभार व्यक्त किया कि उसकी समझदारी से मेघा इतनी बड़ी मुसीबत से बाहर निकल आई थी। यह सब बताते हुए गहना कांप रही थी। भावना ने उसे पीने को पानी दिया और बोली, सच में ऊपर वाले का लाख लाख शुक्र है कि मेघा सुरक्षित घर आ गई। हाँ, लेकिन रोहन की समझदारी और नई टेक्नोलॉजी की मदद से ही यह सब संभव हुआ। अगर मेघा मोबाइल पर लोकेशन ना भेजती तो auto वाला पता नहीं क्या करता। अंत भला तो सब भला। भावना और गहना के मुंह से एक साथ निकला। तभी अगले पीरियड की घंटी बजी और यही बात करते करते दोनों सहेलियां अपनी अपनी क्लास में चली गईं। तो दोस्तों, समय ऐसा आ गया है कि हम सभी को ज़्यादा से ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। इस घटना के विषय में आपके क्या विचार हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अवश्य बताइएगा। अगर आप यह घटना पढ़ना चाहते हैं तो shuddhdesithoughts on WordPress पर जाकर पढ़ सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रही हूँ। धैर्य से मुझे सुनने के लिए आपका हार्दिक आभार। धन्यवाद।